YouTube के सभी दर्शकों का इस चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। अपनी नकारात्मक सोच को बदल देना चाहिए, क्योंकि सकारात्मक सोच ही आपको आपके लक्ष्य तक पहुँचा सकती है। जीवन में कभी भी अपने हुनर पर घमंड मत करना, क्योंकि पत्थर जब पानी में गिरता है तो अपनी ही वजन से पानी के अंदर चला जाता है। इसलिए हमेशा सकारात्मक सोच को अपने जीवन में उतारना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि जीवन में अगर आगे बढ़ना है तो कुछ ऐसा कार्य कर देना चाहिए जिससे लोगों को कभी तकलीफ नहीं हो, और अपने रहस्य को कभी भी किसी के पास नहीं बताना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आप स्वयं दुख का कारण बन जाते हैं। जीवन में अगर इन चुनौतियों का सामना करना पड़े तो अवश्य करना चाहिए, क्योंकि जीवन एक चुनौतीपूर्ण जीवन है और जब तक जीवन में चुनौतीपूर्ण जीवन नहीं आएगा, लोग आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसलिए इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हम किस तरह का कार्य करें, किस तरह का लोगों से व्यवहार करें, क्योंकि व्यवहार ही जीवन में आपको आगे बढ़ा सकता है। अगर आप किसी के साथ अच्छा व्यवहार करेंगे तो निश्चित रूप से आप सदियों तक पूजे जाएंगे, और अगर आप किसी के साथ गलत व्यवहार करेंगे तो आप निंदा का पात्र होंगे और आप कभी भी सफलता प्राप्त नहीं कर पाएंगे। इसलिए दोस्तों, आप जीवन को समझकर, इस रहस्य को समझकर अपने जीवन को आगे बढ़ाएं। यही जीवन का रहस्य है। जीवन में अनेक चुनौतियां हैं और इस चुनौती को अगर आप स्वीकार करेंगे तो निश्चित रूप से सफलता आपको एक दिन प्राप्त होगी। जीवन में कठिन से कठिन कार्य करना पड़ सकता है और अगर आप कठिन से कठिन कार्य करेंगे तो आपको आपके लक्ष्य की प्राप्ति अवश्य होगी। लेकिन देखा जाता है कि कुछ लोग जीवन में कठिन कार्य करते करते थक जाते हैं और जीवन से दूर चले जाते हैं और उन्हें यह एहसास बाद में होता है कि अगर हम निरंतर कोई कार्य करते तो निश्चित रूप से सफलता हमें अवश्य प्राप्त होती। इसलिए दोस्तों, कभी भी आप थके नहीं, हारे नहीं, आप अपना कार्य करते रहें, जितना हो सके जीवन में कार्य करें, एक दिन निश्चित सफलता प्राप्त होगी। अंत में मैं कहना चाहूँगा कि इस जीवन को समझें, इस रहस्य को समझें, क्योंकि जीवन एक अमूल्य उपहार है और ये बार-बार नहीं आता है। आपको इस चुनौतीपूर्ण जीवन में अनेक कार्य करना होगा और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो जीवन टूट जाएगा। इसलिए आप अपने लिए नहीं, बल्कि दूसरों के लिए कार्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद। और इस, इसे शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।